इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऐसे स्टूडेंट के बारे में जो ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी से सेक्शन दो हज़ार उन्नीस से बाईस में स्टडी कर रहे हैं, चाहे बीएससी, बीकॉम, बीए किसी भी स्ट्रीम से, तो उनका रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा, साथ ही Part 3 के एग्जाम को लेकर क्या अपडेट आया यूनिवर्सिटी की तरफ से, तमाम जानकारी इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए वीडियो का स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जिनका सेक्शन उन्नीस से बाईस है, ठीक है, उनका Part 2 का रिजल्ट कब तक प्रकाशित किया जाएगा। आप लोग को पता है छः से सात महीना एग्जाम हुआ हो चुका है और अभी तक Part 2 का रिजल्ट जारी नहीं किया गया। जब स्टूडेंट का दबाव यूनिवर्सिटी के ऊपर पड़ा, यूनिवर्सिटी भाड़ा टालने के लिए बीकॉम Part 2 का रिजल्ट जारी कर दिए और रिजल्ट जारी कुछ इस प्रकार किए हैं कि सिर्फ इसमें पास और प्रमोटेड बता रहा है, ठीक है, इसमें किसी स्टूडेंट का कोई मार्क्स नहीं बता रहा है कि किस स्टूडेंट के कितना मार्क्स आया है और जो स्टूडेंट प्रमोटेड हुए हैं तो किस सब्जेक्ट में प्रमोटेड हुए हैं, इसका कोई जानकारी नहीं बताया जा रहा है। और काफ़ी अधिक स्टूडेंट इसमें प्रमोटेड है, ठीक है, रोल नंबर के हिसाब से, और इसमें सिर्फ पास और प्रमोटेड बता रहा है, किसी भी स्टूडेंट का कोई सब्जेक्ट इसमें नहीं बता रहा है कि किस सब्जेक्ट में कितना मार्क्स आया है। जब यूनिवर्सिटी में एग्जाम कंट्रोलर से पूछा गया कि इतना स्टूडेंट कैसे प्रमोटेड हो गए, तो उनका कहना है कि जिस स्टूडेंट का कॉपी नहीं मिला है उस स्टूडेंट के रिजल्ट पेंडिंग के जगह प्रमोटेड दिखाई दे रहा है। जब कॉपी मिल जाएगा उसका मूल्यांकन किया जाएगा, तो इसे अपडेट कर दिया जाएगा और जो स्टूडेंट पास होंगे तो पास कर दिया जाएगा। अब बताइए, पाँच से छः महीना, लगभग छः महीना एग्जाम के हो चुका है और स्टूडेंट का कॉपी नहीं मिल रहा है और रिजल्ट जारी कर दिया गया है। यह सिर्फ स्टूडेंट को रोकने के लिए, ताकि वह हल्ला ना करे, आंदोलन ना करे, इसको लेकर रिजल्ट जारी किया गया है। वास्तव में अभी कॉपी का पूरा मूल्यांकन नहीं किया गया है और स्टूडेंट का तो कॉपी ही नहीं मिल रहा है, तो रिजल्ट कैसे जारी किया जाएगा। और जो स्टूडेंट बच जाते हैं बीएससी बीए, तो उनका रिजल्ट यूनिवर्सिटी का कहना है कि आठ से दस दिन में जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आठ से दस दिन में आप लोगों का रिजल्ट आ सकता है, तो आप लोगों का रिजल्ट इस महीना के लास्ट तक आ सकता है। अब ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी पहले वाला यूनिवर्सिटी नहीं रहा है, जब रिजल्ट आ जाएगा तब समझिएगा कि आप लोगों का रिजल्ट आ चुका है। क्योंकि देखिए बीकॉम का रिजल्ट दिया है, सिर्फ पास और प्रमोटेड बता रहा है, कोई मार्क्स नहीं बता रहा है कि किस स्टूडेंट के कितना मार्क्स किस सब्जेक्ट में आया है और टोटल मार्क्स कितना है और प्रमोटेड हुआ तो कैसे हुआ, कौन सा सब्जेक्ट में हुआ, कोई डिटेल इसमें शो नहीं कर रहा है, सिर्फ रोल नंबर को इसमें पास और प्रमोटेड करके रिजल्ट शो कर दिया गया है। और जब पूछा गया कि जिस स्टूडेंट का सेक्शन उन्नीस से बाईस है तो बाईस में Part 3 का भी एग्जाम हो जाना चाहिए था और रिजल्ट आना चाहिए था। जो परीक्षा नियंत्रक यानी एग्जाम कंट्रोलर आनंद मोहन मिश्रा है, उनका कहना है कि पंद्रह अगस्त से पहले Part 3 के रिजल्ट आ जाएगा। अब बताइए, सात महीने पहले जिसका एग्जाम हुआ है उस स्टूडेंट का रिजल्ट तो अभी जारी किया गया है नहीं Part 2 का। अब बताइए, जिस स्टूडेंट का Part 2 का रिजल्ट अभी तक जारी नहीं किया गया है, डेढ़ महीना में वह Part 3 के एग्जाम भी ले लेंगे और रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। यह होना लगभग असंभव है। तो आप लोग Part 3 के एग्जाम की तैयारी कीजिए। इससे रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन आता है तो चैनल के माध्यम से हम आपको अपडेट कराते रहेंगे। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं तो चैनल को Subscribe करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखिएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।